Hello friends, welcome to my channel Cb'S Online Learning. Chhattisgarh के दो जिला की तरफ से भर्ती के लिए नई विज्ञापन जारी की गई है। इसमें रायपुर और कोरबा की तरफ से संविदा भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। इसमें अप्लाई करने की लास्ट डेट 19 और 20 सितंबर रखी गई है। इसमें योग्यता, आवेदन पत्र, कुल पद, सैलरी, आयु सीमा और आवेदन करने संबंधी समस्त जानकारी आज के इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि मेरे चैनल पर नेक्स्ट job अपडेट की वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच सके। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की पहली vacancy है रायपुर अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान रायपुर छत्तीसगढ़ की तरफ से। इसमें यहाँ पर संविदा भर्ती निकाली गई है। वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से भर्ती लिया जाएगा। 20 सितंबर इसकी जो है वॉक इन इंटरव्यू की डेट यहाँ पर रखी गई है। A H A Raipur AIIMS community hub training programme के लिए यहाँ पर प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर के लिए एक पद के लिए यह vacancy निकाली गई है। sanvida bharti है, 9 माह के लिए भर्ती की जा रही है। देख लेते हैं बाकी की जानकारी। Post name programme coordinator, recruitment एक, एज लिमिट यहाँ पर 30 साल है। Place of posting AIIMS Raipur, project duration 9 माह के लिए की जा रही है। और यहाँ पर मिनिमम क्वालिफिकेशन यहाँ पर M C A, M S C, I T मांगा गया है 55% के साथ में। रिसर्च एक्टिविटी में एक साल का यहाँ पर एक्सपीरियंस है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। गुड कम्युनिकेशन स्किल इसके लिए होनी चाहिए। सैलरी इसके लिए 18,000 दिया जाएगा, प्लस ट्रैवलिंग अलाउंस भी यहाँ पर दिया जाएगा। टर्म एंड कंडीशन भी यहाँ पर दे दिया गया है। देख लेते हैं इंटरव्यू का डिटेल। रिपोर्टिंग टाइम सुबह 10 बजे से रहेगा। Date of walk in interview 20 September 2023 सुबह 10 बजे से इसके लिए वॉक इन इंटरव्यू रखा गया है। इसका वेन्यू देख लेते हैं। Room number 2103, academic section, second floor, medical college building, gate number 5, all India institute of medical science, Tatibandh, GE road, Raipur, pin code 492099। इस एड्रेस पर आपको वॉक इन इंटरव्यू के लिए 20 सितंबर 2023 सुबह 10 बजे आपको उपस्थित होना है। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है तो यहाँ पर कॉन्टेक्ट नंबर भी दे दिया गया है और ईमेल आईडी भी दे दिया गया है, आप इसमें संपर्क कर सकते हैं। इसी पीडीएफ के लास्ट में एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट भी यहाँ पर दे दिया गया है, जिसमें अपना पासपोर्ट साइज फ़ोटो आपको लगा देना है, कलर फोटो लगाना है और यहाँ पर कौन से पद के लिए अप्लाई कर रहे हैं वो लिख देना है, पोस्ट नेम और प्रोजेक्ट नेम और यहाँ पे अपना पूरा नाम लिख देना है कैपिटल लेटर में, फादर का नेम, पोस्टल एड्रेस यहाँ पर लिख देना है, state, pin code, contact number, email ID, permanent address, state, pin code, date of birth, category, gender, education qualification, work experience, सभी जानकारी, date, place, name of candidate, signature सभी आपको कर देना है। तो इस प्रकार से एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट रखा गया है। अगर आप इसके लिए एलिजिबल है, अप्लाई करना चाहते हैं तो अपना डॉक्यूमेंट रेडी रखिएगा। वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से भर्ती लिया जाएगा। वॉक इन इंटरव्यू का वेन्यू आपको बता दिया गया है। इस एड्रेस पर आपको वॉक इन इंटरव्यू के लिए उपस्थित होना है। 20 सितंबर को वॉक इन इंटरव्यू लिया जाएगा। सुबह 10 बजे इसका रिपोर्टिंग टाइम रखा गया है। एक पद इसके लिए निकाला गया है।
अगर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। नेक्स्ट vacancy है कोरबा छत्तीसगढ़ की तरफ से। यहाँ पर वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से भर्ती लिया जाएगा। Walk in interview for recruitment to the post of full time specialist, part time specialist and senior resident on contract basis for ESIC hospital Korba Chhattisgarh. यानी कि यहाँ पर full time specialist, part time specialist और सीनियर रेसिडेंट के लिए यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर यहाँ पर हॉस्पिटल कोरबा में यहाँ पर vacancy निकाली गई है। वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से भर्ती लिया जाएगा। वॉक इन इंटरव्यू का वेन्यू यहाँ पर दे दिया गया है ESIC hospital Korba Chhattisgarh. Date and time of interview 20 September 2023 सुबह 9 बजे से शाम 4 बजे तक यहाँ पर वॉक इन इंटरव्यू का आयोजन किया जाएगा। रिपोर्टिंग टाइम सुबह 9 से ग्यारह ए एम बीस सितंबर 2023। तो इसके लिए जो भी इच्छुक अभ्यर्थी है, ईमेल आईडी यहाँ पर दे दिया गया है, इसके माध्यम से अप्लाई कर सकते हैं। और इसकी हार्ड कॉपी यहाँ पर M S E S I C Korba office में यहाँ पर शाम चार बजे तक आपको जमा कर देना है। 19 सितंबर तक यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म आपको सबमिट कर देना है। 20 सितंबर को इसका वॉक इन इंटरव्यू लिया जाएगा। देख लेते हैं पदों का विवरण। Full time specialist, part time specialist के लिए यहाँ पर जनरल मेडिसिन में एक पद है यहाँ पर, और जनरल सर्जरी के लिए एक पद है। O B S N G Y N E के लिए एक पद है, ऑर्थोपेडिक्स के लिए एक पद है, रेडियोलॉजी के लिए एक पद है, पीडियाट्रिक्स के लिए एक पद है, एनेस्थीसिया के लिए एक पद है, चेस्ट के लिए यहाँ पर एक पद है, ई एन टी के लिए एक पद है, ड्रामेटोलॉजी एंड एस टी डी के लिए एक पद है। इस प्रकार टोटल दस पद यहाँ पर निकाला गया है फुल टाइम और पार्ट टाइम स्पेशलिस्ट के लिए। अब देख लेते हैं सीनियर रेसिडेंट के लिए यहाँ पर एनेस्थीसिया में एक पद है, जनरल मेडिसिन और यहाँ पर gynaecology, general surgery, orthopaedics, chest, E N T सभी में यहाँ पर एक एक पद निकाले गए हैं। इस प्रकार यहाँ पर भी सात पद निकाले गए हैं। टोटल सत्रह पद यहाँ पर से कोरबा के हॉस्पिटल की तरफ से यहाँ पर निकाले गए हैं। पोस्ट वाइज क्वालिफिकेशन भी यहाँ पर दे दिया गया है। Full time and part time specialist के लिए यहाँ पर एम बी बी एस होना चाहिए पीजी डिग्री के साथ में, या PG diploma in concern speciality from recognised university and registered with medical council of India state medical council. तो अगर आप यहाँ पर पीजी डिग्री के साथ एमबीबीएस है तो अप्लाई कर सकते हैं। और सीनियर रेसिडेंट के लिए भी यहाँ पर एमबीबीएस मांगा गया है, या B D S with PG degree होना चाहिए, या PG diploma in concern speciality from recognised university और non PG doctor having at least two year working experience भी यहाँ पर मांगा गया है। और यहाँ पर experience full time part time specialist के लिए यहाँ पर तीन साल का मांगा गया है, एम बी बी एस और पीजी और इसके साथ में तीन साल का एक्सपीरियंस, या फिर पीजी डिप्लोमा के साथ पाँच साल का एक्सपीरियंस यहाँ पर मांगा गया है। और इसी प्रकार यहाँ पर सीनियर रेसिडेंट के लिए भी यहाँ पर एक्सपीरियंस मांगा गया है। एज लिमिट देख लेते हैं, full time and part time specialist के लिए यहाँ पर उनहत्तर साल के पहले यहाँ पर डेट ऑफ इंटरव्यू के पहले आपका यहाँ पर उनहत्तर साल से अधिक नहीं होना चाहिए। और यहाँ पर सीनियर रेसिडेंट के लिए पैंतालीस साल इसकी एज लिमिट रखी गई है।
पेमेंट भी यहाँ पर बता दिया गया है, एक लाख चौदह हज़ार नौ सौ पचपन दिया जाएगा इसके लिए फुल टाइम के लिए और पार्ट टाइम के लिए साठ हज़ार और यहाँ पर सीनियर रेसिडेंट के लिए एक लाख चौदह हज़ार नौ सौ पचपन यहाँ पर पेमेंट दिया जाएगा। और भी जानकारी यहाँ पर दे दी गई है जिसे आप पीडीएफ डाउनलोड करके रीड कर सकते हैं। एज रिलैक्सेशन भी यहाँ पर दिया जाएगा जिसे भी आप पीडीएफ से रीड कर लीजिएगा। एप्लीकेशन के साथ में अपना दो फोटोग्राफ आपको लगाना होगा और एज प्रूफ के लिए यहाँ पर टेंथ का सर्टिफिकेट या बर्थ सर्टिफिकेट लगाना होगा और एमबीबीएस या डीबीएस का मार्कशीट लगाना होगा सभी ईयर का और एमबीबीएस या डीबीएस का अटेम्प्ट सर्टिफिकेट भी आपको लगाना होगा और एमबीबीएस डीबीएस का डिग्री है तो भी लगाना होगा और कास्ट सर्टिफिकेट और पीजी डिग्री या डिप्लोमा सर्टिफिकेट और यहाँ पर सभी जितना भी मांगा गया है MCI, DCI, SMC registration certificate सभी आपको लगा देना है। और अगर आप कहीं कार्यरत हैं तो यहाँ पे नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट भी आपको लगाना पड़ेगा। एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी यहाँ पर एप्लीकेशन के साथ में आपको लगाना पड़ेगा। तो इसके लिए सभी एलिजिबल कैंडिडेट जो भी इच्छुक अभ्यर्थी अप्लाई करना चाहते हैं वॉक इन इंटरव्यू में उपस्थित हो सकते हैं ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के साथ में और आपको एक सेट सेल्फ अटेस्टेड कॉपी के साथ में इसके लिए उपस्थित होना होगा। इसकी जो भी जानकारी रहेगी इसके Official Website पर अपलोड की जाएगी और ये नोटिफिकेशन की पीडीएफ भी आप इसके Official Website से डाउनलोड कर सकते हैं। ये इसकी लिंक है जो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी गई है, वहाँ से आप ये नोटिफिकेशन डाउनलोड करके रीड कर सकते हैं। इसी पीडीएफ के लास्ट में इस प्रकार से एप्लीकेशन फॉर्म का प्रारूप दे दिया गया है जिसमें सभी आवश्यक जानकारी मांगी गई है। इसे फिलअप करके आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इस प्रकार यहाँ पर कोरबा और रायपुर जिला की तरफ से जो vacancy निकाली गई है, दोनों ही जिला के Official Website की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी गई है, जहां से दोनों ही पीडीएफ को आप डाउनलोड करके रीड कर सकते हैं और अप्लाई भी कर सकते हैं। अन्य जिले की तरफ से भी भर्ती विज्ञापन जारी की गई है, अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखा है तो मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, या फिर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Recent Uploaded Videos की एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ से भी आप मेरे पिछले वीडियोस वॉच कर सकते हैं। अगर आप उन पदों के लिए भी एलिजिबल होंगे तो अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप मेरे Telegram चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो उसकी भी लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी गई है, आप चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही फ्रेंड्स। वीडियो हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरे चैनल पर नेक्स्ट job अपडेट की वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच सके। आज का मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।